नमस्कारम, Ayurvaidik dhanvantari में आपका स्वागत है। खांसी खांसी सामान्य हो या फिर मौसमी खांसी हो, खांसी का जो घरेलू इलाज है वह बहुत ही कारगर होता है। खांसी की ज़्यादातर दवाइयाँ हमारे रसोई में मौजूद होती हैं। तो आज मैं आपको जानकारी दूंगा क्या है खांसी की सबसे कारगर औषधि, सबसे सटीक औषधि, जिससे हम सिर्फ निःशुल्क रूप से फ्री ऑफ कॉस्ट अपने घर की ही औषधियों से ठीक हो सकते हैं। तो आइए जानते हैं। जिनको भी खांसी आ रहा हो, चाहे सूखी खांसी आ रहा हो या फिर बलगम वाली खांसी आ रही हो, उनको चाहिए कि थोड़ा सा हल्दी और थोड़ा सा गुड़, अर्थात दो चुटकी के बराबर हल्दी और पाँच ग्राम के बराबर गुड़ दिन में तीन बार खाएं और पंद्रह मिनट तक पानी ना पिएं। सिर्फ ऐसा करने से पाँच दिन से तीन दिन में, तीन या पाँच दिन में खांसी ठीक हो जाता है। और कभी कभी ऐसा होता है कुछ लोगों को कि खांसी आने लगता है तो लगातार दो तीन मिनट तक वो खांसते ही रहते हैं, तो जिससे उनको बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होता है। तो उनको चाहिए कि तुरंत खांसी बंद करने के लिए, इंस्टेंट खांसी को बंद करने के लिए दो काली मिर्च या फिर दो लौंग मुंह में रख के उसको अगर एक मिनट मुंह में रखें तो तुरंत खांसी ठीक हो जाता है। अर्थात जब आपको दिन में जिस समय आपको लगे कि नहीं अब खांसी आ रहा है, तो बस ये अपने जेब में आप दो लौंग या फिर काली मिर्च रखिए और दो दाने आप मुंह में डाल लीजिए, उसको चूसिए, तो उससे तुरंत एक मिनट के अंदर खांसी से आराम हो जाता है। इसके अलावा जिनको खांसी आ रहा हो उनको चाहिए कि त्रिकुटा चूर्ण तीन ग्राम और एक चम्मच अर्थात पाँच ग्राम शहद में मिला के दिन में तीन बार चाटने से दो से तीन दिन में कैसी भी खांसी हो ठीक हो जाता है। या सिर्फ हल्दी खा लें और पानी ना पिएं, उससे भी खांसी ठीक हो जाता है। इसके अलावा जिनको खांसी आ रहा हो उनको चाहिए कि पीपर का चूर्ण दो ग्राम और एक चम्मच शहद में मिला के दिन में तीन बार चाटने से, और इस दवा को जब भी आप ग्रहण करें, जब भी चाटें शहद में मिला के, तो उसके पंद्रह मिनट पहले और पंद्रह मिनट बाद पानी ना पिएं, तो सिर्फ ऐसा दिन में तीन बार करने से दो से तीन दिन में ही कैसी भी खांसी हो ठीक हो जाता है। इसके अलावा जिनको खांसी आ रहा हो वो चाहें तो सिर्फ अदरक का जूस निकाल लें, एक चम्मच अदरक का जूस निकाल लें, उसको आग पे थोड़ा सा गर्म कर लें और फिर एक चम्मच शहद में मिला के उसको चाट लें और पानी ना पिएं। ऐसा भी करने से मुश्किल से दो से तीन दिन में खांसी एकदम से ठीक हो जाता है। और जिस समय खांसी आए उस समय तुरंत भी करने से तुरंत की खांसी बंद हो जाती है।
Thirteen thousand eighty five rupees आपका आउटस्टैंडिंग है और मिनिमम अमाउंट आपका एटीन हंड्रेड
इसके अलावा जिनके यहाँ अड़ूसा उपलब्ध हो, अड़ूसा क्या होता है यह आप मेरे एक अलग वीडियो में देख सकते हैं।
मिनिमम
तो जिनके यहाँ अड़ूसा उपलब्ध हो तो अड़ूसा की पत्तियों का रस दस ग्राम और थोड़ा सा गुड़, थोड़ा सा हल्दी एक गिलास पानी में पकाकर पीने से कैसी भी खांसी आ, हो, आ रही हो ठीक हो जाता है।
हो जाएगा।
इसके अलावा जिनको भी खांसी आ रही हो उनको चाहिए कि वो गुनगुना पानी में नमक डाल के पिए और थोड़ा सा उसमें हल्दी डाल के पिए, तो इतना भी करने से दो से तीन दिन में खांसी ठीक हो जाता है। देखिए, खांसी को ठीक होने में कम से कम तीन दिन इसलिए लगता है कि खांसी एक प्रकार का फ्लू होता है और जितने भी फ्लू होते हैं और जितने भी कफ होते हैं, कम से कम उनको कफ रोग होते हैं जितने भी, कम से कम उनको ठीक होने में दो से लेके चार दिन का समय लगता है। तो यह निःशुल्क रूप से बढ़िया औषधि है और बहुत ही कारगर औषधि है, इसको आप घर पे कर सकते हैं।
एक हज़ार सब्सक्राइबर हो गए।
तो आपको यह वीडियो कैसा लगा आप ज़रूर कमेंट करें और यदि आपको कोई प्रश्न हो, आपको औषधि के बारे में कुछ जानकारी चाहिए तो आप ज़रूर कमेंट करें।
व्यूज़ आ जाए, व्यूज़ चार आए।
आप किसी रोग का निदान चाहते हैं तो ज़रूर कमेंट करें, आपके रोग का निदान की जानकारी आपको निःशुल्क रूप से दिया जाएगा।
आसपास तक व्यूज़।
आपने अपना कीमती समय दिया, इसके लिए आपको बहुत बहुत।